भरोसा करके ही 2014 में Narendra Modi के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को पूर्ण बहुमत दिया गया था। निरंतरता में एक ऐसी सरकार का फिर से चुन करके आना बहुत जरूरी है। आजकल की नौजवान लड़कियों से पूछें कि राहुल गांधी आपको पसंद है तो वो हंसने लगती हैं। Narendra Modi और अमित शाह जिस तरीके से प्लानिंग करते हैं, जिस तरीके से राज्य दर राज्य जीतते जाते हैं, सेंट्रल में भी जिस तरह की इन्होंने प्लानिंग की थी, कौन यकीन करता था संजय जी के 2014 में उत्तर प्रदेश इनको 70 से ज़्यादा सीटें दे देगा। नया कालखंड अगर शुरू होने जा रहा है।
और एक इसी में मैं जोड़ दूँ आपसे कि लोकसभा में ये भी कहा कि जो मैं निर्णय लूँगा वो अगले एक हज़ार वर्ष के लिए होगा।
कि हमें अब ये सोचना है, ये सोच करके फैसले लेने हैं और जो हम फैसले लेंगे वो आने वाले एक हजार वर्ष तक इम्पैक्ट डालेंगे, प्रभाव डालेंगे।
My honor to be here and thank you very much. Let me have the pleasure of shaking you by the hand, as a Brit would say.
नमस्ते, आज के इस दी Jaipur Dialogues पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके जाने पहचाने Omkar Chaudhary जी से। और Omkar Chaudhary जी से हम बात करेंगे कि इस समय की जो राजनीतिक परिस्थितियाँ हैं और आगे की क्या होने वाली हैं, क्योंकि कुछ ही दिनों में अठारहवीं लोकसभा के लिए चुनाव होने वाले हैं। और जैसा कि दिख रहा है और लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी Modi 3.0 बन के आने वाले हैं, ऐसा लग रहा है। तो आप क्या सोचते हैं कि क्या मोदी जी की जो जीत, जिसका कि लोग, सभी लोग, यहाँ तक कि जो मोदी के जो आलोचक हैं वो भी लगभग माने बैठे हैं कि भाई मोदी तो आएगा ही आएगा तो मोदी ही। तो ऐसी सिचुएशन आपको लगती नहीं है कि साहब पूरी तरह से यदि ऑपोजिशन या विपक्ष जो है वो समाप्त हो जाए तो अच्छी नहीं है?
संजय जी, सबसे पहले तो नमस्कार और सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार। बहुत अच्छा टॉपिक है और निश्चित रूप से जो 2024 का ये लोकसभा इलेक्शन है, ये कई एस्पेक्ट्स से बेहद महत्वपूर्ण है। निरंतरता में जो प्रयास शुरू हुए हैं, देश को एक आर्थिक विपरीत परिस्थितियों से बाहर निकालने के जो भ्रष्टाचार, जो घोटाले, जो पॉलिसी पैरालिसिस, एक ऐसा दौर देखा था इस देश ने और देश के लोगों ने कि एक निराशा का भाव जो है कहीं ना कहीं भीतर तक बैठ गया था और लोगों को लगने लगा था कि अब हिंदुस्तान का कुछ होने वाला नहीं है। और एक विश्वास था कि गुजरात के मुख्यमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी ने जो काम करके दिखाया है और वाइब्रेंट गुजरात का जो एक मॉडल दिया है एक तरीके से देश को, तो हो सकता है कि उनके नेतृत्व में जो ये निराशा का वातावरण है, जो एक बादल छाए हुए हैं, शायद छट जाएं, शायद हट जाएं। और ये भरोसा करके ही 2014 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को पूर्ण बहुमत दिया गया था। 333 सीटें एनडीए की आई थी और दो सौ बयासी सीटें भारतीय जनता पार्टी की आई थी। जो शुरू के पाँच साल थे उनके कार्यकाल के, नो डाउट उसमें उन्होंने बहुत सारे ऐसे काम किए जिसको लेकर के उनके मजाक उड़ाए गए। स्वच्छता अभियान था, टॉयलेट थे, जनधन खाते थे, मुद्रा योजना लेकर के आए थे, जो वंचित वर्ग था उसके लिए उन्होंने काम किए थे। फिर नोटबंदी भी उसी दौरान की थी जिसको लेकर के तमाम तरह की बातें बनाई गई थी।
नोटबंद नोटबंदी।
और ख़ास तौर से जो इनको कुछ हद से ज़्यादा प्यार करने वाला लुटियन मीडिया है और जो पूरा एक इकोसिस्टम है और जो परंपरागत रूप से कांग्रेस के और वामपंथियों के भांड है, उनकी तरफ से तो पूरा जो है जैसे कायनात ही सिर पर उठा ली गई थी। उस पर जिरह हो सकती है कि उसके कितने फ़ायदे हुए, जितना फ़ायदा होना चाहिए था क्या उतना हो पाया, लेकिन किस इरादे से वो किया गया था वहाँ कोई शक सुबह की गुंजाइश बचती नहीं है, जो कारण उन्होंने बताए थे, जो उस समय गिनाए भी गए थे। वो एक बहुत बड़ा टास्क था, वो पूरा किया गया। दूसरे कार्यकाल की अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे काम हुए हैं, चाहे महिलाओं को 33% आरक्षण का अभी हाल का उनका फैसला हो, चाहे जम्मू कश्मीर से 370-35 से हटाने का मामला हो। मैं लैंडमार्क की बात कर रहा हूँ, जो बड़े फैसले किए हैं, चाहे भगवान राम के मंदिर का निर्माण और प्राण प्रतिष्ठा का प्रश्न हो, जो हमारे आध्यात्मिक केंद्र हैं उनका नए सिरे से एक तरीके से गौरव बहाल करना और जो हमारी विरासत है उसको अंडरलाइन करना, उसकी पहचान को फिर से इंट्रोड्यूस कराना और विकास के मोर्चे पर भी चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे दूसरी तमाम चीज़ें हैं, जी ट्वेंटी का देश में एक सफलतापूर्वक आयोजन करना और विदेशों में भी जिस तरह की आ, हमारी छवि बनी है, हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी इमर्ज हुए हैं, ग्यारह से पायदान से उतर करके पाँचवें पे आए हैं। और नरेंद्र मोदी का ये कहना कि साहब हमारी जो तीसरी टर्म होगी उसमें हम जो इंडियन इकोनॉमी है उसको हम थर्ड पोजीशन पर लेकर के आएंगे, दुनिया में हम थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएंगे। 2027 में हो, 2028 में हो, 2029 में हो, वो एक अलग बात है, लेकिन हो जाएंगे। तो ये एक बड़ी आश्वस्ति है। इन सब चीज़ों के मद्देनज़र संजय जी, निरंतरता में एक ऐसी सरकार का फिर से चुन करके आना बहुत ज़रूरी है जिसने तमाम तरह की निराशाओं के बादलों को एक तरीके से छांट दिया है, जिसने हर वर्ग में एक उम्मीद की किरण जो है वो जगाई है, एक लो जगाई है। और नीति आयोग की रिपोर्ट पर अगर हम विश्वास करें तो उसका कहना है कि पिछले दस वर्षों में करीब 24-25 करोड़ लोग गरीबी की रेखा से निकल करके बाहर आए हैं। और उस पर ना यकीनी इसलिए नहीं की जानी चाहिए क्योंकि हमें दिखाई दे रहा है कि लोगों के जीवन स्तर में सुधार हुआ है। इन 10 वर्षों में 38 करोड़ व्हीकल्स खरीदे गए हैं। इन 10 वर्षों में ऐसा बहुत कुछ हुआ है जिसने हर वर्ग के जीवन में कुछ ना कुछ प्लस किया है, माइनस नहीं किया है। करप्शन के मोर्चे पर, भ्रष्टाचार के मोर्चे पर, सेनाओं के स्ट्रेंथन के मोर्चे पर, युवाओं को जो मुद्रा लोन दिए गए और दूसरे अवसर दिए गए, उससे जो रोजगार जनरेट हो रहे हैं, जो स्टार्टअप्स, उनमें से कई तो आठ आठ हज़ार करोड़ के जो हैं आजकल यूनिकॉर्न जिसको कहते हैं, वहाँ तक वो पहुँच गए हैं। यानी एक आशा का वातावरण तो बना है। यहाँ से अगर कुछ भी गलत हो गया तो मुझे लगता है कि फिर से हम लोग कम से कम पचास साल पीछे चले जाएंगे। और जो इनका एक सपना है कि हम दो हज़ार सैंतालीस तक इस देश को विकसित देशों की पांत में ले जा कर के खड़ा करें, उसके लिए भी ज़रूरी है कि इनको कम से कम एक कार्यकाल और दे दिया जाए। और जिस तरह का वातावरण देश में है, मुझे भी नहीं लगता है कि इसमें कहीं कोई अब गुंजाइश रह गई है, किसी तरह का कोई शक सुबह रह गया है।
चाहे भगवान राम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हुई हो, चाहे अलग अलग जो क्षेत्रों में काम हुए हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर जिस तरीके का हमारा, चाहे हाईवेज हों, एक्सप्रेसवेज हों, एयरवेज हों, वाटरवेज हो, हर क्षेत्र में तो काम हो रहा है, होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आम आदमी को दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में अगर कुछ भी गड़बड़ होता है जिसकी गुंजाइश कम है, तो वो देश के लिए ठीक नहीं होगा।
जी, ये आप बात काफ़ी सही कह रहे हैं, क्योंकि मैं देख रहा था अभी कुछ समय पहले एक वो mood of the nation survey आया था, उसमें ये पूछा गया था कि भाई आप Narendra Modi को क्यों पसंद करते हैं, जिन लोगों ने Narendra Modi के लिए वोट दिया था, क्योंकि Narendra Modi के लिए वोट जो था वो पचपन प्रतिशत था और हमारे भाई साहब राहुल गांधी के लिए चौदह प्रतिशत था, तो इकतालीस परसेंट का तो उसमें गैप था। तो जो पचपन प्रतिशत लोग थे, जब उनसे पूछा गया कि भाई आपका क्या कारण है, तो उसमें से चवालीस प्रतिशत ने हिंदुत्व का और उन्नीस प्रतिशत ने ये कहा कि मोदी जो हैं वो बिल्कुल जिसको कहते हैं सत्यनिष्ठ हैं, ईमानदार हैं। और बारह प्रतिशत, जो कि मुझे लगता है कि बहुत बड़ी संख्या है, बारह प्रतिशत ने ये कहा कि उन्होंने विदेशों में देश का गौरव बढ़ाया। तो इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि जो विपक्ष है वो जिस प्रकार की पचास साल पुरानी बासु बासी और उबाऊ नीतियों की वकालत आज भी कर रहा है और जाति जनगणना में ले जाना चाहता है देश को, अब देश का युवा वर्ग या देश का अन्य वर्ग भी जो है, अब उसके पास इसके लिए समय नहीं है, वो इसको बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहता और वो दिख गया। यानी कि जातीय जनगणना जिन्होंने सबसे पहले कराई थी वो ही जो इंडिया अलायंस छोड़ के और चले गए वापस एनडीए में।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और लगातार ये हो रहा है। नीतीश बाबू जिन्होंने इनिशिएट किया था इन सबको इकट्ठा करने का, सबसे पहले जून में पटना में, वही इनका साथ छोड़ करके चले गए। और जिस तरह की ये इन्होंने एक पता नहीं कहाँ से किन किन शब्दों को जोड़ करके एक इंडिया शब्द गढ़ा, तो उसको लेकर के भी किस तरह के मतभेद थे इनकी, इनके इंडिया गठबंधन में ही, वो अब सारी चीज़ें खुल करके सामने आ रहे हैं। आपने युवाओं की चर्चा की है संजय जी, अभी किसी चैनल के रिपोर्टर ने कनॉट प्लेस में जाकर के कुछ नौजवान लड़कियों से बातचीत की, मतलब जो जिनको हम कह सकते हैं कि भाई आधुनिक काल की सोच वाली लड़कियाँ हैं, हाई फाई लड़कियाँ, और दिल्ली की लड़कियों के बारे में तो वैसे भी ये कहा जाता है कि कुछ ज़्यादा ही हाई फाई होती हैं।
हम्म। हम्म।
अगर वो भी Narendra Modi को पसंद कर रही हैं, जिनकी आयु तिहत्तर साल है और वो कह, जब राहुल गांधी का नाम आता है तो वो या तो हंसने लगती हैं या पीछे हट जाती हैं। मतलब एक अजीब सी मुस्कान, व्यंगात्मक मुस्कान जो है, अगर नौजवान लड़कियों के चेहरे पर आ रही है, मतलब एक चिर कुंवारा जिसको लेकर के जिसको लेकर के तमाम तरह के चुटकुले, मीम्स और पता नहीं क्या क्या होते रहते हैं, उनके बारे में अगर आप आजकल की नौजवान लड़कियों से पूछें कि राहुल गांधी आपको पसंद है तो वो हंसने लगती हैं, वो पीछे हट जाएंगी, कुछ कह देंगी कुछ नहीं कहेंगी। लेकिन इतने नॉन सीरियस तरीके से जिसकी छवि बन गई हो वो और उस उनके जो सलाहकार हैं वो दोनों ये आत्ममंथन और चिंतन करने को ही तैयार नहीं हैं कि भाई ऐसी क्या बात है कि लोग सीरियसली ले ही नहीं रहे हैं और किसी भी आयु वर्ग के नहीं ले रहे हैं। जो मैच्योर हैं, जो बुजुर्ग हैं, जो पचास के आसपास हैं, उनकी छोड़ दीजिए, जो चालीस से नीचे हैं वो भी सीरियसली नहीं ले रहे हैं। तो भाई आप कितना कबाड़ा करवाओगे और कांग्रेस को कहाँ ले जा कर के डुबाओगे? तो ऐसे में Narendra Modi जो तिहत्तर साल की उम्र को पार कर रहे हैं, वो अभी भी अगर एक उम्मीद की लो जगा रहे हैं युवाओं में भी, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कर रहे होंगे ना वो। केवल लफाजी से तो आप किसी वर्ग को, ख़ास तौर से नौजवानों को प्रभावित नहीं कर सकते, आकर्षित नहीं कर सकते हैं। तो अगर ये वर्ग भी उनके नेतृत्व से उम्मीद से है और उनको वोट करने को तैयार है तीसरी बार भी, मैं एक बात कहता हूं संजय जी आपसे, और जो दर्शक सुन रहे हैं वो भी इस पर विचार करें। निरंतरता में दस साल अगर कोई सरकार का मुखिया रत्ती भर भी कहीं कोई शक ना हो उसके नेतृत्व पर, उसकी प्रामाणिकता पर, उसकी ईमानदारी पर, और जिस तरीके से वो हर समय ऊर्जावान दिखाई देते हैं, आज भी उनकी कोशिश ये होती है कि मैं अगर विमान की सीढ़ियाँ चढ़ रहा हूँ तो थोड़ा तेज गति से चढ़ूँ, यानी एक मैसेज देने वाली बात होती है। ये नहीं है कि वो कोई अट्ठाईस तीस साल के या चालीस साल के नौजवान हैं, लेकिन एक मैसेज देना है, उन लोगों को भी मैसेज देना है जो आम तौर पर पचास साठ साल जाते जाते कंधे ढीले कर लेते हैं और जो थोड़ा सा निराशा का भाव, अरे भाई अब तो बुढ़ापा आ गया है, मतलब वो नौजवानों को भी प्रेरित करते हैं, वो उम्र दराज लोगों को भी प्रेरित करते हैं, और पता नहीं कहाँ से इतनी ऊर्जा लेकर के आ रहे हैं कि सुबह टीवी खोलते हैं तो पता लगता है आज फला कार्यक्रम में लाइव हो रहे हैं, फिर दोपहर बाद आप टीवी देख रहे हैं तो पता लगा कि जो है साइंटिस्ट के बीच में है, कहीं डीआरडीओ में है, कहीं दूसरी जगह पर है, कहीं उद्योगपतियों से वार्तालाप हो रहा है। अलग अलग सेक्टर के लोगों से लगातार संवाद स्थापित करना, वहाँ से फीडबैक लेना, उनके लिए योजना बनाना, उसको ज़मीन पर उतारना, उसका लगातार फीडबैक लेना, क्वालिटी के स्तर पर भी। और आप देखिए भगवान राम का जो भव्य मंदिर बना है, क्या दिव्यता है उसकी। जब वो कैमरों पर आया, टीवी के पर्दों पर आया, तो हर कोई चमत्कृत रह गया कि केवल चार साल के भीतर और क्वालिटी में भी, गुणवत्ता में भी क्या मतलब एक कहना चाहिए कि वाकई जो दावा किया जा रहा है कि एक हज़ार वर्ष तक कुछ नहीं होगा, वैसा ही निर्माण वहाँ दिखाई दे रहा है। तो ये कुछ क्वालिटीज़ हैं, लोगों को लग रहा है, हर वर्ग को लग रहा है, युवाओं को भी लग रहा है कि जो एक निराशा का वातावरण था उसमें कहीं तो कोई एक उम्मीद बन करके दिखाई दे रहा है। वो तो कोई उम्मीद ही नहीं जगा रहे हैं। जिन जिन राज्यों में ये लोग बड़े लंबे चौड़े और ऊंचे ऊंचे वादे करके आए थे, वहाँ इन्होंने क्या किया है? एक वीडियो दो दिन से तैर रहा है जिसमें प्रियंका गांधी वाड्रा कह रही है हिमाचल के बारे में कि हमारी हिमाचल की सरकार पहली कैबिनेट में ही ये फैसला लेगी कि जो सरकारी पद खाली हैं एक लाख, मतलब हिमाचल इतना सा राज्य है, उस इतने से राज्य में वो कह रही हैं कि एक लाख जो सरकारी पद खाली हैं उनको भर देगी। दूसरी तरफ सुखविंदर सिंह सुक्खू की बाइट जो है चल रही है, वो कह रहे हैं कि जी हम तो छोटे से राज्य हैं, एक लाख सरकारी पदों की बात नहीं की थी, एक लाख रोजगार जनरेट करने की बात हुई थी।
एक लाख केवल।
रो, रोजगार जनरेट करने की बात हो रही थी। तो कैसे कैसे झूठ, या राजस्थान में किस तरह के झूठ बोले गए थे किसानों को लेकर के, हर जगह।
कर्नाटका के देख लीजिए ना,
तो आप कहीं ना कहीं तो एक्सपोज होते हैं। एक तरफ आप हैं जो लगातार आप झूठ ही बोलते जा रहे हैं। अभी नरेंद्र मोदी की जाति को लेकर के झूठ बोल गए और वो डेढ़ दिन में जो है एक्सपोज भी हो गए सारी चीज़ें। कल तो अमित शाह साहब ने पार्लियामेंट में कह दिया कि 94 में कांग्रेस की सरकार ही लेकर के आई थी।
चिमन भाई पटेल की सरकार लेके आई थी, वो तो स्पष्ट है।
तो तो भाई आप क्यों झूठ बोल रहे हो? तो जिस तरह की ये नीति पर चल रहे हैं, जिस तरह के रास्ते पर चल रहे हैं, बड़े बड़े झूठ बोलते हैं, इस तरीके से आप लंबी लकीर नहीं खींच सकते, लोगों का मन नहीं जीत सकते, भरोसा नहीं जीत सकते। इससे तो आप अपनी छवि खराब कर रहे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। अभी कुछ दिनों पहले इकोनॉमिक टाइम्स के एक प्रोग्राम में स्वयं Narendra Modi ने बताया था कि वो किस तरह से प्रायोरिटाइज करते हैं, विशेषकर जो प्रोजेक्ट्स इत्यादि हैं। कह रहे हैं कि कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पर उनका बहुत जोर है, जिसमें उन्होंने लगभग दस गुना अधिक निवेश किया। और उसमें भी उनका इस पर जोर है कि प्रोजेक्ट जो है वो टाइमली कंप्लीट हो। क्योंकि टाइमली जब प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो उसका कॉस्ट ओवररन नहीं होता, वो समय से भी होता है और सही कॉस्ट में भी होता है। और तीसरा जो बताया कि जो है उन्होंने लीकेज बंद किया,
यस।
बहुत बड़ा अचीवमेंट। तो ये कांग्रेस की किसी सरकार के ध्यान में नहीं आता। आप कर्नाटका सरकार के आप देख लीजिए ज़रा क्या नाटक कर रहे हैं। पाँच पाँच गारंटी दी थी, उसमें से एक भी उनसे कंप्लीट नहीं हो रही है। कह रहे हैं कि क्यों भाई पैसे नहीं दे रही है केंद्र सरकार, तो उसमें ये तो नहीं कहा था उन्होंने, कंडीशन तो नहीं डाली थी कि साहब हम तब कंप्लीट करेंगे जब केंद्र सरकार पैसा देगी, और केंद्र सरकार आपको क्यों फाइनेंस करेगी आपकी बेवकूफ़ियों के लिए।
<laughs> ये सत्तर इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। गरीबी हटा पाए क्या ये लोग? तो इंदिरा गांधी भी प्रधानमंत्री रही, राजीव गांधी भी प्रधानमंत्री रहे, फिर पीवी नरसिम्हा राव भी रहे, फिर मनमोहन सिंह भी दस साल, जो देश के और दुनिया के बहुत बड़े अर्थशास्त्री बताए जाते थे, वो इतने बड़े अर्थशास्त्री थे कि उनके दस साल के प्रधानमंत्रित्व काल में मुद्रास्फीति की दर हमेशा दस प्रतिशत से ऊपर ही रही, वो उसको भी नियंत्रित नहीं कर पाए। और जो इकोनॉमी का भट्टा बैठा है, जो पॉलिसी पैरालिसिस थी, जो गलत फैसले थे, उन पर अलग से इन्होंने श्वेत पत्र जारी करके वो सारे भंडाफोड़ कर ही दिए हैं। देखिए, बात ये है कि आप लूटने पाटने के लिए सत्ता में आना चाहते हैं या आप लोगों की भलाई के लिए एक सेवा भाव से काम करते हैं। एक बेसिक अंतर है। कमलनाथ सरकार के समय भी आपने देखा होगा कि वहाँ किस तरह की लूटपाट शुरू हो गई थी। कर्नाटक में भी क्या हो रहा है, ये सब चीज़ें सामने आ रही हैं। तो जहाँ जहाँ आपको सत्ता मिल रही है, मैं इन पांच राज्यों के चुनाव के दौरान भी आपके चैनल पर भी, अपने चैनल पर भी मैं लगातार ये बात कह रहा था कि कांग्रेस जो है वो पाँच साल कहीं सरकार चला करके निरंतरता में जीतना भी भूल चुकी है। और सब कह रहे थे कि छत्तीसगढ़ में तो कम से कम कांग्रेस की वापसी हो रही है। मैं ये कह रहा था, मैं शायद अकेला पत्रकार था जो लगातार ये कह रहा था कि भाई जो ट्रैक रिकॉर्ड है पिछले पंद्रह साल का, 2009 में लास्ट में हरियाणा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा की वापसी हुई थी निरंतरता में, पर वो सीटें घट गई थी, चालीस सीटें वहाँ पर आई थी। और कुछ
महाराष्ट्र में भी हुई थी इनकी गठबंधन की सरकार जो थी वो तीसरी बार बनी थी लगातार 2009 में।
जी हाँ, उस समय उस समय उसके बाद से नहीं, तो मैंने कहा छत्तीसगढ़ में भी मुझे नहीं लगता कि ये लोग वापसी करेंगे, और वही हुआ। क्योंकि भाई आपको पाँच साल मिले हैं सेवा करने के लिए। एक तो आप मालिक जैसा व्यवहार करना शुरू कर देते हैं, दूसरे आप लूटपाट में लग जाते हैं, और जो एक्चुअल में जो आप कह कर के जिन जिन वर्गों को आते हैं कि हम आपको ये रियायत देंगे, ये आपको फ़ायदे पहुंचाएंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, उसके बाद आप लेकिन किंतु परंतु उसमें लगाना शुरू कर देते हैं कि नहीं नहीं सबके लिए नहीं कहा था, इतने साल से इतने वर्ग के लिए ये सब, मतलब बहानेबाजी शुरू हो जाती है। और उसके बाद वो सारी घटनाएं होती हैं जिन घटनाओं के लिए आप भारतीय जनता पार्टी को या दूसरे दलों को कोसते आ रहे हैं, तो लोग आप पर भरोसा नहीं करेंगे। Narendra Modi और अमित शाह जिस तरीके से प्लानिंग करते हैं, जिस तरीके से राज्य दर राज्य जीतते जाते हैं, सेंट्रल में भी जिस तरह की इन्होंने प्लानिंग की थी, कौन यकीन करता था संजय जी के 2014 में उत्तर प्रदेश इनको 70 से ज़्यादा सीटें दे देगा, और पाँच साल बाद 2019 में फिर चौंसठ सीट दे देगा, बासठ इनको, दो इनके सहयोगियों को। इतना बड़ा राज्य दोनों बार सेंट्रल गवर्नमेंट को यानी Narendra Modi को अगर बहुमत मिला है तो उत्तर प्रदेश की वजह से मिला है। और उत्तर प्रदेश भूलना नहीं चाहिए हमें, एक लंबे कालखंड से जातीय और धार्मिक उन्माद की वजह से और गोलबंदी की वजह से बदनाम स्टेट रहा है बिहार और उत्तर प्रदेश। वैसे तो अब ये रोग अलग-अलग सभी राज्यों में लग रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो कम से कम ये लगा ही है। वहाँ से आपको इतनी बड़ी ताकत मिल रही है तो हमें नहीं भूलना चाहिए 2014 में भी, 2019 में भी चाणक्य के तौर पर अमित शाह वहाँ काम कर रहे थे, और बीच में जो 2017 में इतने सालों बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में भी आई और योगी आदित्यनाथ जैसा एक नेतृत्व वहाँ पर मिला, उसने तो पूरा अंतर ही कर दिया। एक्चुअल में क्या है कि इन लोगों ने इतनी बड़ी लकीर खींच दी है। वो जो कुछ घटनाएं हुई हैं उनको तो हम इस मायने में अलग से डिस्कस कर सकते हैं, जो कर्नाटक में हुई थी, जो महाराष्ट्र में हुई हैं, दो बार दो पार्टियां टूटी हैं, जो मध्य प्रदेश में हुआ था वो तो एक्चुअल में इनको शिक्षा देने के लिए और सबक सिखाने के लिए कि भाई तुम्हारा तो अतीत भरा पड़ा है चुनी हुई सरकारों को बर्खास्त तक करने का। अकेले न, इंदिरा गांधी के कार्यकाल में ही बावन बार चुनी हुई सरकारों को बर्खास्त किया गया। इन्होंने कम से कम बर्खास्त तो नहीं किया, इन्होंने एक रास्ता इन्होंने एक रास्ता दिया कि आप अपना मन बदलिए और इधर आ जाइए, तो वो हुआ है।
<laughs> तोड़ दिया।
और जो कर्नाटक में एक्चुअल में इन्होंने किया था 2018 में, चुनाव के नतीजे पूरी तरीके से घोषित भी नहीं हुए थे, इनका चार्टर प्लेन जो है बेंगलुरु में उतर गया था और सीधे देवगौड़ा परिवार में जाकर के इन्होंने कहा कोई बात नहीं, आपकी सैंतीस सीटें आई हैं, हमारी अस्सी आ गई हैं, आप अपना मुख्यमंत्री बनाइए कुमार स्वामी को, हम आपको समर्थन देते हैं। यानी बड़ी पार्टी वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी थी, सौ से ज़्यादा सीटें आई थी। इसी तरीके से महाराष्ट्र में भी सौ से ज़्यादा सीटें बीजेपी की थी और छप्पन सीटें जो हैं वो इनकी सहयोगी शिवसेना की आई थी। दोनों जगह सरकार बनाने से रोका गया। तो जो कुछ मध्य प्रदेश में ऑपरेशन हुआ था वो तो महाराष्ट्र की वजह से और जो कर्नाटक में हुआ था उसकी वजह से इन्होंने कहा कि चलो इनको थोड़ी शिक्षा देते हैं। तो मध्य प्रदेश में वो कांड हुआ और उसके बाद तो फिर लगातार हो रहा है, महाराष्ट्र में हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो जोड़ी है ये राजनीतिक तौर पर जो कर रही है ये उससे भी कुछ सीखने को तैयार नहीं है। आर्थिक मोर्चे पे इन्होंने जो किया है ये उसका भी मजाक उड़ाते हैं। सामाजिक कल्याण की जो योजनाएँ ये लेकर के आए हैं ये उसका भी मजाक उड़ाते हैं। जो बेसिक काम हो रहे हैं, शौचालयों का निर्माण है, घर घर गैस कनेक्शन देने का है, बिजली कनेक्शन देने का है, ऐसे बहुत सारे काम हुए हैं जो ज़मीन पर उतरे हैं। अस्सी करोड़ लोगों को जो राशन दिया जा रहा है उसका भी मजाक बनाया था इन्होंने। लेकिन ये ओवरऑल कितना बड़ा इम्पैक्ट डालता है जब समय आता है, ये इनकी समझ में नहीं आ रहा है। अरे भाई, जिन जिन राज्यों में आपकी सरकारें हैं वहाँ कम से कम इन्हीं की नकल कर लेते या इनसे कुछ बेहतर काम करके दिखा देते तो शायद पाँच साल बाद फिर से आपको चुन लिया जाता। लेकिन ऐसा कुछ ये करते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं।
तो अब ये 2024 के लिए जो लोकसभा में भाषण देते हुए नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि जो उनका तीसरा टर्म है उसमें वो बहुत बड़े बड़े निर्णय लेने वाले हैं। वो बड़े बड़े निर्णय क्या होंगे? क्योंकि यदि मैं सोचूं तो जो बहुत बड़ा उन्होंने एक नीतिगत जो घोषणा उनकी हुई है वो सबसे बड़ी पंचप्रण की हुई है, और वो पिछले वर्ष मतलब 2022 के जो स्वतंत्रता दिवस के भाषण के समय उन्होंने वो पंचप्रण का प्रण किया था। पंचप्रण, पंचप्रण में था विकसित भारत, मानस, मानसिक गुलामी से मुक्ति और धरोहर का संपादन, धरोहर की संरक्षा, और लास्ट था उसमें नागरिकों के कर्तव्य। तो ये चौथा शायद से क्या है, सभी के प्रति न्याय है, जनरल बात जो है उस तरह की थी उसमें। तो क्या इस संदर्भ में हम बड़े निर्णय अपेक्षा कर सकते?
देखिए, ये भी हो सकता है संजय जी, पर मेरा ये मानना है कि जो उन्होंने अयोध्या के संदर्भ में ये कहा, वहाँ पर भाषण देते हुए कि ये एक नया कालखंड शुरू हो रहा है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा संकेत और संदेश था। अगर अयोध्या में खड़े होकर के प्रधानमंत्री पूरे साधु संत समाज और जो देश की इस समय क्रीम कह कह सकते हैं हम अलग अलग क्षेत्रों की जो विभूतियाँ और महान हस्तियाँ वहाँ पर थी और करीब करीब 160 देशों से अधिक में वो प्रसारण था। और 60 देशों में तो मतलब विशेष आयोजन किए गए थे ऐसे समय पर। तो प्रधानमंत्री ने जो ये बात कही थी, उसको हमें एक्चुअल में समझना होगा। नया कालखंड अगर शुरू होने जा रहा है।
और एक इसी में मैं जोड़ दूँ आपके कि लोकसभा में ये भी कहा कि जो मैं निर्णय लूँगा वो अगले एक हज़ार वर्ष के लिए होंगे।
जी, ये बात उन्होंने वहाँ भी कही थी कि हमें अब ये सोचना है, ये सोच करके फैसले लेने हैं और जो हम फैसले लेंगे वो आने वाले एक हज़ार वर्ष तक इम्पैक्ट डालेंगे, प्रभाव डालेंगे। तो Narendra Modi के झोली में क्या-क्या होता है, क्या-क्या छुपा हुआ रहता है, इसका सहज अंदाज़ा आप लगा नहीं सकते हैं। उनकी जो कार्यशैली होती है और जो परफेक्ट टाइमिंग जो होती है, अब इसी को लेकर के आप देख लीजिए 2019 से लेकर के 2024 तक हर साल पद्म पुरस्कार तो दिए गए, पद्म विभूषण भी दिए गए, पद्म भूषण भी दिए गए, पद्मश्री भी दिए गए, भारत रत्न किसी को नहीं दिया गया। आखिरी साल में चुनाव से ठीक पहले आप पाँच विभूतियों को भारत रत्न दे रहे हैं, जिनमें से केवल एक जीवित हैं, लाल कृष्ण आडवाणी। कर्पूरी ठाकुर नहीं, चौधरी चरण सिंह नहीं, एम एस स्वामीनाथन नहीं, पीवी नरसिम्हा राव नहीं। लेकिन जो नहीं है उनके भी जो स्टेट हैं, चाहे कर्पूरी ठाकुर का बिहार हो, चौधरी चरण सिंह का इम्पैक्ट तो बहुत व्यापक है, क्योंकि केवल वेस्ट यूपी में जाट नहीं है, हरियाणा में भी हैं, जम्मू कश्मीर में भी कुछ हैं, हिमाचल में भी कुछ हैं, उत्तराखंड में है, मध्य प्रदेश में है, दिल्ली में भी हैं, हरियाणा और राजस्थान में भी है, पंजाब में जट सिख हैं। तो कहीं ना एक मैसेज देने वाली बात होती है। स्वामीनाथन जिस स्टेट से आते हैं वहाँ कुछ तो इम्पैक्ट होगा, कुछ तो सदाशयता मिलेगी। मेरा कहने का आशय सिर्फ ये है कि इनकी जो टाइमिंग होती है और जो इनकी प्लानिंग होती है वो लाजवाब होती है। बहुत सारे लोग मजाक उड़ाते हैं, ये मास्टर स्ट्रोकवादी हैं, ये इसी तरह की बातें करते हैं, लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड उठा करके देखिए 2014 से लेकर के अब तक का। और अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाएं, कयास लगाएं कि ऐसे कौन से बड़े फैसले हो सकते हैं जिनकी तरफ नरेंद्र मोदी इशारा कर रहे हैं, क्या वो वर्शिप एक्ट है, उसको ख़त्म करेंगे? क्या एनआरसी जो ठंडे बस्ते में चली गई थी, क्योंकि संजय जी ये लगातार हम देख रहे हैं जहाँ जहाँ ये गड़बड़ियाँ हो रही हैं और जब जब इनकी जांच होती है कि इनके पीछे क्या है, कौन सी ताकतें हैं, तो पता लगता है। अभी हल्द्वानी का जो केस हुआ है, इसमें जो जांच पड़ताल हुई है और शुरुआती जांच पड़ताल में ये आ रहा है कि रोहिंग्याज हैं, कुछ ऐसे ऐसी ताकतें हैं जिन्होंने एक बहुत नियोजित तरीके से उत्तराखंड में और ख़ास तौर से जो सीमांत आपके ज़िले हैं वहाँ पर इनकी घुसपैठ कराई है। और ये कहीं रेलवे के किनारे, रेलवे रेलवे लाइन के किनारे, कहीं यहाँ तक कि बद्रीनाथ में भी, बद्रीनाथ धाम जिसके बारे में ये कहा जाता है कि आठवीं सदी से वहाँ पर ये पीठ है और मठ है, वहाँ पर भी मस्जिदें दिखाई देनी शुरू हो गई हैं। तो ये सारा कुछ जो चल रहा है, जो घुसपैठ हो रही है, जो जिहादी जिस तरह के तमाशे अब कर रहे हैं जगह जगह पर, जिस तरह से डेमोग्राफिक चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। जब 2000 में उत्तराखंड बना था, केवल एक प्रतिशत मुसलमान थे वहाँ पर। आज इनकी जनसंख्या वहाँ 20 गुना बढ़ चुकी है, 20 प्रतिशत जनसंख्या बढ़ चुकी है वहाँ पर। तो ये जो परिवर्तन हो रहे हैं, इनको रोकने के लिए क्या करेंगे? क्या कोई दिमाग में है उनके? अगर वो कालखंड की बात करते हैं कि नया कालखंड शुरू हो रहा है, तो वो उन खतरों के प्रति भी अवगत होंगे जो जगह जगह हमें दिखाई देते हैं। अभी क्या हुआ है, अचानक से जो कुछ अदृश्य शक्तियां हैं जो अचानक से सक्रिय करती हैं कि पंजाब से किसान चले हैं दिल्ली में मोर्चा लगाने के लिए। पता लगा कि नोएडा में जो है जाम लगा दिया है, पाँच पाँच घंटे तक लोग जाम में फंसे हुए हैं। अचानक से ये सारी चीज़ें शुरू होती हैं। कोई भी महत्वपूर्ण ओकेशन होता है, पता लगा कि पहलवानों को मैदान में उतार दिया, महिला पहलवानों को मैदान में उतार दिया। तो ये कौन लोग हैं, किस तरह के षड्यंत्र रच रहे हैं?
और इस तरह के जो आंदोलनजीवी हैं, जो प्रदर्शनकारी हैं, जो जन, जो जनजीवन को भी प्रभावित करते हैं, जो विकास में भी बाधक बनते हैं, क्या उनके लिए कुछ सोच है? अगेन वही बात हो जाती है कि साहब क्या किसी के लोकतांत्रिक अधिकारों को आप छीन लेंगे? एक डेमोक्रेटिक कंट्री है तो सबको अपनी बात कहने का अधिकार है, प्रदर्शन करने का भी अधिकार है। लेकिन क्या कुछ ऐसा मैकेनिज्म लेकर के आएँगे? अभी जो कानूनों में बदलाव हुए हैं, जो अंग्रेज़ों के समय के कानून थे, उनको हटा करके नए सिरे से हम अपने दंड के बजाय हम न्याय देने की बात कह रहे हैं।
हालाँकि उसमें कोई विशेष परिवर्तन नहीं है, खाली ऊपर नीचे किए हुए हैं और कुछ थोड़े बहुत ऐड किए हुए हैं। मुश्किल से <coughs> पाँच सात प्रतिशत चेंज मान लीजिए।
अच्छा, जो ये गुलामी की दास्ता को हटा करके आत्मनिर्भरता की बात कर रहे हैं, नई पार्लियामेंट आपने बनाई है, या इस तरह के कदम उठाएँगे तो दिमाग में ये आता है कि वर्शिप एक्ट है, जो आपका वक्फ का जो मामला है, क्या उस तरफ वो ध्यान देंगे? उसके ख़तरे हैं, लेकिन क्या उन ख़तरों को का सामना करने के लिए वो तैयार हो जाएँगे तीसरे कार्यकाल में? क्योंकि अब दो बार लगातार उनको <clears throat> लोगों ने चुना है, देश ने चुना है। तीसरी बार भी अगर देश उनको चुनता है तो ये तो एक प्रामाणिकता हो जाएगी कि एक्चुअल में देश क्या चाह रहा है, और देश का जो मूड है, देश जो चाह रहा है, उसके अनुरूप क्या वो कोई बड़े फैसले करने वाले हैं, या फिर दिमाग में आता है कि क्या जो पीओजेके का इलाका है, गिलगिट है, बाल्टिस्तान है, क्या उस पर कुछ वो करने वाले हैं? मतलब ये सारी चीज़ें हैं जो दिमाग में आती हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या है और क्या वो लेकर के आने वाले हैं, क्या वो इकोनॉमी से रिलेटेड है या कोई और दूसरी चीज़ें उनके दिमाग में है, ये कह पाना और उसका कयास लगा पाना, उसका अंदाज़ा लगा पाना बड़ा मुश्किल है।
जी, निश्चित रूप से ये तो बात आपकी सही है कि कयास लगा पाना तो मुश्किल है, लेकिन हाँ कुछ आइडियाज़ तो हम लोग लगा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको निवेदन किया कि वो पंच प्रण से संबंधित, जैसे वो ग़ुलामी की मानसिकता से जो मुक्ति वाली बात है, तो हम संभवतः ये अपेक्षा कर सकते हैं कि ये जो अभी मातृभाषा का, एनसीईआरटी की किताबों का, इनका जो भी जो है अभी बहुत हल्का फुल्का बदलाव हुआ है, जबकि लोग जो है वो बहुत समय से, लंबे समय से ये मांग कर रहे हैं कि भाई इनके जो है आप पूरी तरह से इनमें बदलाव कीजिए। जो हमारा जो इतिहास है जिसको पूरी तरह से कलुषित किया हुआ है, उसमें आप जो है वो बदलाव कीजिए।
जो देशी भाषाएँ हैं उनको आप महत्व दीजिए। अंग्रेजी का प्रचलन जो है वो ठीक है, अंग्रेजी एक भाषा है, लेकिन अंग्रेजी को एक स्टेटस सिंबल या जो फैशन का सिंबल जो बना रखा है उस स्थान से उसको पदच्युत करने के लिए लंबी लकीर खींचिए। वो लंबी लकीर खींचने से ही होगा, आप उसको मिटाएंगे तो वो उल्टा, उसका उल्टा इफेक्ट होगा। तो इस तरह की बातें भी सोची जा सकती हैं कि इन पर भी वो आगे चलें। या नागरिकों के कर्तव्य की बात है तो नागरिकों का कर्तव्य हमारे देश में जिसको धर्म कहते हैं वो नागरिकों का कर्तव्य है। और सदैव से ये रहा है, सनातन परंपरा ये रही है कि आपको अधिकार जो है वो कर्तव्यों के निष्पादन के लिए दिए जाते हैं।
बिल्कुल।
तो क्या वाकई एक धार्मिक राष्ट्र बन सकता है? आज एक प्रिएम्बल के विरुद्ध कल एक पिटीशन दायर हुई है जिस पे न्यायाधीशों ने बोला कि भाई ये तो ऐसा लगता है प्राइमा फेसी, क्योंकि इसमें प्रिएम्बल में डेट लिखी हुई है, तो बिना डेट चेंज किए हुए ये कैसे इंसर्ट हो गया, ये उनकी क्वेरी थी। तो क्या वहाँ पर हटा के क्या वो वास्तव में भारत को एक जो लिखा हुआ है सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था ओरिजिनल, और बाद में सेकुलर सोशलिस्ट जोड़ा गया, उसको उसके स्थान पर क्या धार्मिक रिपब्लिक हो सकता है? ये संभावनाएं जो हैं इनके बारे में हम लाउड थिंकिंग कर सकते हैं,
इसके अलावा एक और बात दिमाग में आती है, वो तो खैर आप बताएंगे कि ये कितना प्रैक्टिकल है और कितना वो कर पाएंगे, क्योंकि 2015 में जो कानून लेकर के आए थे ये जुडिशियरी को लेकर के, और जिसको कॉलेजियम ने, सुप्रीम कोर्ट ने जो है एक तरीके से रिजेक्ट कर दिया था, क्या जुडिशियरी में भी कोई आमूल-चूल सुधार के लिए ये कोई बड़ा स्टेप उठा सकते हैं? क्योंकि तीसरी बार उनको ताकत मिलेगी तो एक उनको एक मॉरली बड़ा स्टेप उठाने की दिशा में कुछ तो वो कर सकते हैं।
कर सकते हैं, करना चाहिए, लेकिन वर्तमान संविधान की जो समस्याएं हैं उसको देखते हुए करना पड़ेगा। पहली बात तो ये है कि जब वो स्टेप जब उन्होंने लिया था तो उस समय कांग्रेस इतनी डिमोरलाइज थी कि उसने चुपचाप इनका समर्थन कर दिया था, नहीं तो टू थर्ड जो है वो इनके इनके पास नहीं आता। और वो इसलिए भी क्योंकि उसका आरंभ जो था वो कांग्रेस सरकार ने ही किया था। लेकिन अब जो है हमारे पप्पू जी जो हैं वो पूरी तरह से अलग हो चुके हैं, उनको तो कोई भी स्टेप यदि मोदी लेते हैं तो उसका विरोध ही करना है, तो ये देखना पड़ेगा। और वैसे तो आपको ध्यान है, Jaipur Dialogues में दो तीन वर्ष पहले हमने जो प्रोग्राम किया था उसकी थीम रखी थी रिपब्लिक 2.0।
यस।
तो कहीं हमारा वो जो थॉट है या जो हमारा एक कह सकते हैं कल्पना है, कहीं वो साकार होने की तरफ ना आ जाए। क्योंकि मैंने तो कई बार इस पर कहा है, इसमें डिस्कशन हुए कि भाई वर्तमान संविधान और वर्तमान राजनीतिक स्थिति देखते हुए इसमें एक जो बड़ी पार्टी है वो पूरी तरह से केवल और केवल हर बात का अंध विरोध ही करती है। उसको देखते हुए जो वर्तमान हमारा जो सिस्टम है इसमें तो संभव नहीं है। तो क्या फिर हम रिपब्लिक 2.0 की ओर जाएंगे? लेकिन आखिरकार तो ये जो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन था भारत के लिए, जिसको हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 कहते थे, अस्सी प्रतिशत तो उसी की कॉपी है और जो बाकी बीस प्रतिशत है वो अन्य देशों के संविधान से उठाई हुई कॉपी है। तो एक नया सोच, एक नया संविधान तो होना ही चाहिए, क्योंकि देश जो है वो पिछले दस वर्ष में काफ़ी बदल चुका है और अब वो बाहर आना चाहता है उस तंत्र से, जिस तंत्र ने उसके ऊपर 200 वर्ष तक राज किया, उसके पहले 500 वर्षों की गुलामी रखी और तथाकथित स्वतंत्रता के बाद भी वही तंत्र चल रहा है। तो उस तंत्र से बाहर निकलने का उपाय तो सोचना चाहिए और वो भी जो है ना वो कॉस्मेटिक नहीं होना चाहिए। जैसे आपने जो न्याय संहिता इत्यादि जो इन्होंने बनाया है वो चेंजेस कॉस्मेटिक है, उसमें कोई भी जो बेसिक थॉट है उसमें अंग्रेज़ों का वो उसका कोई निदान नहीं किया गया है। आज भी उसमें चोरी के लिए बहुत बड़ी सजाएं हैं और मिलावट के लिए मामूली सी, बिल्कुल तीन महीने छः महीने वाली, जबकि हम सब जानते हैं कि इसमें गंभीरता किस अपराध की ज़्यादा होनी चाहिए। जी।
दो और बातें दिमाग में आती हैं, क्या राष्ट्रपति प्रणाली हमारे यहाँ लागू की जा सकती है? इसको लेकर के भी बहुत लोग चर्चाएं करते आ रहे हैं और कई सालों से करते आ रहे हैं। और एक जो अभी दिमाग में एक बात आई गई थी कि राष्ट्रपति प्रणाली और दूसरा जो है अभी आ जाएगा दिमाग में, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे अगले पार्ट में जब अगर मौका मिला तो।
यह राष्ट्रपति प्रणाली के ऊपर भी काफ़ी चर्चा हो चुकी है, लेकिन राष्ट्रपति प्रणाली जिस प्रकार की अमेरिका में है वो तो मुझे सूटेबल नहीं लगती भारत के लिए, लेकिन जो फ्रेंच प्रणाली है वो फिर भी ठीक है, उसमें कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। क्योंकि आप ये देखें कि इस समय अमेरिका की जो स्थिति हो रही है उस राष्ट्रपति प्रणाली से अत्यंत गंभीर है।
अत्यंत ही गंभीर है वो तो बिल्कुल पूरी तरह से अराजकता की तरफ़ चले जा रहे हैं वो।
हाँ, दूसरा विषय मेरे दूसरा विषय मेरे दिमाग में जो आया था वो था कि सभी स्तर के चुनाव एक साथ कराना, क्योंकि रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में एक कमेटी का भी गठन इन्होंने किया था।
हम्म।
तो एक वो भी हो सकता है कि वो बड़े बड़े पैमाने पर जो है ये जाकर के उस पर कोई फैसला करें।
बिल्कुल हाँ वो भी एक बड़ा मसला है। सारे चुनाव एक साथ हों, सारे चुनाव एक साथ नहीं हो तो जैसे अमेरिका में होता है कि भाई जो सीनेट उनकी है और जो हाउस है उसका चुनाव बीच में होता है, मिड टर्म में होता है। और बाकी जो आपके उनकी प्रेसिडेंट का चुनाव जो है वो बाद में होता है। तो दोनों में दो दो साल का गैप है। इस तरह से भी करा सकते हैं। लेकिन ये अवश्य है कि कुछ तो इसमें होना चाहिए क्योंकि बहुत ही बड़ा वेस्टेज है ये।
बिल्कुल।
आप ये देखिए, लगातार सरकारें जो है वो चुनाव के मोड में ही रहती हैं। और लगातार जब चुनाव करती रहती हैं तो फिर वो सदैव यही देखती रहती हैं जिसको बोलते हैं कि भाई कंधे के पीछे ऊपर से देखती रहती हैं, भाई पीछे से कोई गोली तो नहीं मार रहा हमको। <laughs> तो
सही, ये भी हो सकता है।
तो इसमें अब थोड़ा बात कर लें कि हमारा जो विपक्ष है उसका क्या भविष्य देखते हैं? खासतौर से हमारे राहुल बाबा का क्या भविष्य है, जो कांग्रेस सबसे बड़ी ऑपोजिशन पार्टी है, क्या इसमें ही दो फाड़ नहीं हो जाएगा अगर ये आगे हार गई? क्योंकि अब अगर आप राहुल गांधी को देख लें तो राहुल गांधी जो है वो किसी भी तरह से एक सामान्य आईक्यू के व्यक्ति नहीं लगते। सामान्य आईक्यू का व्यक्ति भी इतनी मूर्खताएँ नहीं करता जितनी राजीव गांधी डेली की बेसिस पे करते हैं।
बहुत अहम सवाल है संजय जी, क्योंकि अगर राहुल गांधी की जगह कांग्रेस का नेतृत्व कोई और कर रहा होता 2014 2019 में, तो अब तक उसको धक्के मार करके बाहर निकाल दिया गया होता। यानी वो अंधेरे के गर्त में कहीं गुम हो गया होता। लेकिन चूंकि ये राजीव गांधी और सोनिया गांधी का बेटा है, इंदिरा गांधी का पोता है, नेहरू के ख़ानदान से है, इसलिए संगठन पर जिस तरीके से ये कुंडली मार करके बैठ गए हैं, और वो जी ट्वेंटी थ्री बीच में बना था जिसमें कपिल सिब्बल, भूपेंद्र हुड्डा, विवेक तनखा और गुलाम नबी आज़ाद, बहुत सारे लोग थे। अब उनमें से भी कुछ तो छिटक चुके हैं, कुछ अलग थलग कर दिए गए हैं, कुछ को मना लिया गया है, कुछ लॉलीपॉप दे दिए गए हैं कि आप तो इसको चूसते रहो और लगे रहो कांग्रेस की सेवा में और इस परिवार की सेवा में। लेकिन मुझे ये लगता है, पता नहीं क्यों, क्योंकि मैं कांग्रेस कवर भी कर चुका हूँ, और कांग्रेस की रीति नीति से भी मैं अवगत हूँ, जो वहाँ पर <clears throat> कांग्रेस के सचिवालय में, मुख्यालय में काबिज रहते हैं, फैसलों पर जिनका आधिपत्य रहता है, वो सारे के सारे ऐसे हैं जो जनता के द्वारा चुने हुए नहीं हैं, रिजेक्टेड हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं या केवल इसलिए ऊँचे पदों पर हैं कि दस जनपद की चमचागिरी करते हैं, चापलूसी करते हैं। 2024 में भी अगर कांग्रेस उसी गति को प्राप्त होती है जिसके के पूरे पूरे आसार दिखाई दे रहे हैं, जो 2014 और 2019 में हुई है, तो कांग्रेस में विभाजन अवश्यंभावी है। और महाराष्ट्र की दो घटनाओं ने रास्ता दिखा दिया है। एक मातोश्री परिवार, जिसका पूरी तरीके से शिवसेना पर आधिपत्य था, कब्जा था, किसी की हिम्मत नहीं थी कि उनके सामने खड़े होकर के सवाल खड़े करें। जो वो कर रहे हैं वो सबको मानना है, गर्दन नीची करके सुनना है। दूसरा, शरद पवार का परिवार, एनसीपी पर शरद पवार का, उनकी बेटी का कब्जा। वहाँ पर भी किसी को उम्मीद नहीं थी कि इस तरह की बगावत हो जाएगी, लेकिन हुई है। अगर हुई है तो इसके बहुत गहरे कारण हैं। बहुत सारे कारण तो अजित पवार ऑलरेडी बता चुके हैं, पब्लिक डोमेन में है वो, वो सारी चीज़ें बता चुके हैं। कब कब शरद पवार ने कम से कम चार पांच बार उनको आगे बढ़ाया कि आप भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व से बात करिए, और उसके बाद कदम पीछे खींचे क्योंकि सुप्रिया सुले को केंद्र में मंत्री पद नहीं मिल रहा था, यानी उनकी बेटी के लिए कुछ नहीं हो रहा था, ना Narendra Modi तैयार थे ना अमित शाह तैयार थे, इसलिए बार बार वो बैक कर जाते थे। संजय राउत और उद्धव ठाकरे ने जो कुछ किया था 2019 में विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद, उसके बाद जिस तरीके से ये शरद पवार और एनसीपी की कांग्रेस की गोद में जाकर के बैठे, उसको लेकर के गहरी नाराजगी थी, और विधायक दल में भी और सांसदों में भी। उन सबको ये लग रहा था कि अगर हम एनसीपी और कांग्रेस के साथ ही विधानसभा चुनाव में और लोकसभा चुनाव में जाएंगे तो बहुत बुरी तरह हारेंगे, क्योंकि 2019 में हम इनके खिलाफ चुनाव लड़ करके जीत करके आए हैं। तो वहाँ पर और जिस तरीके का इनका एटीट्यूड था, यानी आपके उद्धव ठाकरे का और उनके बेटे का, आदित्य ठाकरे का, और वहाँ पर शरद पवार और उनकी बेटी का, उसके चलते दोनों पार्टियां टूटी। और आज हालत ये है कि उद्धव ठाकरे को भी नई पार्टी बनानी पड़ी, शरद पवार को भी नई पार्टी और नया सिंबल लेना पड़ा, यानी असली पार्टियों पर किसी और का कब्जा हो गया। ठीक वही स्थिति यहाँ सेंटर में कांग्रेस में है। सोनिया गांधी को, चचा केसरी को किस तरीके से उठा करके बाहर फेंका गया था, उनकी नेम नेम प्लेट तोड़ करके सड़क पर फेंक दी गई थी और सोनिया गांधी को अध्यक्ष पद पर काबिज कराया गया था। कांग्रेस में गांधी भी केवल एक टर्म के लिए अध्यक्ष रहे थे और ये विदेशी मूल की महिला उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के और जब तक मल्लिकार्जुन खड़गे नहीं चुने गए, बीच में एक छोटा सा कार्यकाल इनके बेटे का था, जब ये 2019 के नतीजे आने के बाद नैतिकता का बात करते हुए अध्यक्ष पद छोड़ करके भाग खड़े हुए थे, फिर वो अंतरिम अध्यक्ष बन के बैठ गई थी। और जब तक एक पपेट को नहीं ले आए ये <coughs> मनमोहन सिंह, दूसरे मनमोहन सिंह को ढूंढ कर नहीं ले आए, तब तक वही अध्यक्ष रही। और अभी भी सुपर प्रेसिडेंट यही है माँ बेटा, ये बस कहने को अध्यक्ष हैं। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ भी वही स्थिति है, संगठन पर काबिज हैं, इन पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, ये जमानत पर हैं, इनका कोई विजन नहीं है, इनका एक ही कार्यक्रम है,
इनका देश के प्रति कोई प्रेम भी नहीं है, कोई लगाव भी नहीं है।
कोई प्रेम नहीं, कोई प्रेम नहीं है इनका। मुझे लगता है पार्टी के प्रति भी नहीं है। पार्टी के प्रति होता तो ये वाकई आउट कर जाते और ये कहते कि भाई अब हम चूंकि हमारा कोई प्रभाव दिखाई नहीं दे रहा है, हमारी छवि खराब हो चुकी है, हमारी क्रेडिबिलिटी चली गई है, लोग हम पर भरोसा नहीं करते हैं, जो इस परिवार का कभी कोई करिश्मा हुआ करता था इंदिरा गांधी के समय, वो करिश्मा भी ख़त्म हो चुका है, हम अब जितवा भी नहीं सकते पार्टी को, अब तो किसी को राज्यसभा में भी नहीं भेज सकते, ये हालत हो गई है। जिन राज्यों में सरकारें हैं वहाँ अभी हिमाचल प्रदेश से तो सूचना मिल रही है कि सोनिया गांधी का प्रस्ताव भेज दिया कि सोनिया गांधी को राज्यसभा में भेजो, क्योंकि पार्टी को भी अब दिखाई देने लगा है कि रायबरेली तो इस बार जीत नहीं पाएंगी, तो इनको हिमाचल से राज्यसभा में भेज दो, जिसका मजाक भी उड़ाया प्रधानमंत्री ने अभी राज्यसभा में कि मुझे तो पता लगा है कि इस बार फिर कुछ लोग जो है सीट बदलने के चक्कर में हैं और कुछ लोग तो राज्यसभा में ही जाने की तैयारी कर रहे हैं। कहने का आशय ये है कि पार्टी का जो बेड़ा गर्क हुआ है और पार्टी की जो संभावनाएं धूमिल हुई हैं, उसके चलते अगर कोई रीढ़ वाला नेता बचा है कांग्रेस में इस गांधी परिवार को चुनौती देने वाला, अगर वो खड़ा हो गया 2024 के नतीजों के बाद, तो कांग्रेस पार्टी में भी विभाजन हो सकता है। और मैं ये कह रहा हूं कि महाराष्ट्र ने रास्ता दिखा दिया है।
महाराष्ट्र की दोनों पार्टियों ने रास्ता दिखाया है कि ये यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी ये हो सकता है संजय जी कि असली पार्टी पर कोई और काबिज हो, पंजे पर कोई और कब्जा कर ले और इन माँ बेटाओं को एक दूसरी पार्टी खड़ी करनी पड़े या चुनाव आयोग इनसे कहे कि भाई असली तो ये हैं, अब आप अपनी नई पार्टी का नाम दो और नया चुनाव चिन्ह बताओ क्या लेना है। ये नौबत 2024 के बाद आ सकती है।
लेकिन एक बात तो है, राहुल के बारे में जो कुछ भी कहे हैं वो एंटरटेनमेंट तो प्रोवाइड करता है। बहुत सारी एंटरटेनमेंट चैनल्स फेल हो गई उसके सामने। तो जो लोग एंटरटेनमेंट पसंद करते हैं वो कम से कम वोट तो दें, वो भी वोट नहीं देते उसको, जैसा भी हो। लेकिन कहते हैं बहुत उसका जो हार्ट है वो बहुत क्लीन है वो, तो वो जो है वो कुत्तों में और आदमियों में फ़र्क भी नहीं करता है, इतना प्योर हार्ट है उसका। तो लोग क्यों नहीं अप्रिशिएट करते इस चीज़ को?
हाँ नहीं, बात तो आपकी सही है। अब हिमंता बिस्वा शर्मा जो प्रकरण बताते आ रहे हैं, जिनकी वजह से राहुल गांधी को कुत्ता प्रेम की वजह से मकबूलियत मिली, इतनी प्रसिद्धि मिली, तो जो उन्होंने बताया था, बहुत सारे लोग थे हमारे आपके जैसे जो विश्वास नहीं कर रहे थे कि ऐसी कोई घटना हुई होगी, और राहुल गांधी ने तो डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा दिया। अपनी इस यात्रा के दौरान उन्होंने अपने कार्यकर्ता के कुत्ते से प्यार किया और उसको बिस्कुट खिलाने की कोशिश की। जब उस कुत्ते ने नहीं खाया तो फिर वही बिस्कुट उठा करके अपने कार्यकर्ता को दिया। इसका मतलब ये है, हिमंता बिस्वा शर्मा की बात तो बिल्कुल प्रमाणित हो गई, उसकी पुष्टि हो गई कि ऐसा हुआ है। अब इतना प्योर हार्ट वाला आदमी, तो उसका सम्मान तो किया जाना चाहिए कि जो उसके मन में रहता है वही वो सार्वजनिक रूप से उसका प्रदर्शन भी कर देता है। ऐसा नहीं है कि जैसे आजकल के पॉलिटिशियन हैं जो कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, दिल में कुछ होता है, बोलते कुछ हैं, वैसा कम से कम राहुल गांधी नहीं है। लेकिन इतनी प्योरिटी <laughs> राजनीति में नहीं चलती है। जितनी प्योरिटी, वो कुछ ज़्यादा ही प्योर हो जाते हैं और कुछ ज़्यादा ही झूठ बोल जाते हैं। कई बार झूठ भी बहुत बोलते हैं। अभी आपने उनका एक ताज़ा ताज़ा सुना होगा कि कहीं वो उड़ीसा में शायद कहीं वो संबोधित कर रहे थे लोगों को, और संबोधित करते करते क्या कह रहे हैं, अभी एक ड्रोन आएगा, वो ड्रोन जो है देखेगा कि यहाँ आदिवासियों की ज़मीन कौन कौन सी है, उन सबको चिन्हित किया जाएगा और अडानी जी उस ज़मीन को उठा ले जाएंगे।
हम्म।
तो ये ये जो ये जो इस तरह की बातें अच्छा वो महाभारत को जीएसटी से जोड़ देते हैं। जब वो भारत जोड़ो यात्रा वन कर रहे थे तो कुरुक्षेत्र में उन्होंने ये ज्ञान दिया था कि साहब महाभारत काल में जो है वो जीएसटी था और ये था और वो था, फलाना था, ढिमका। तो ये सब चीज़ें
और और आप मोबाइल से जो भी तुम पैसे जमा कराओगे उसका एक पार्ट जो है वो अडानी के पास चला जाएगा।
जी, वो तो वो तो यहाँ तक ज्ञान देते हैं कि आप अगर हाँ आप अगर पंखा खोलेंगे, आप अगर लाइट खोलेंगे तो उसका जो पैसा है वो सीधा अडानी की जेब में जाएगा।
अडानी ऑब्सेशन हो गया उसको।
तो कई बार लगता है कि ये ठीक है, प्योर हार्ट होगा, ठीक है, झूठा भी है। कई बार लगता है बहुत महा अज्ञानी है, कई बार लगता है कि डफर है, मतलब कुछ पता ही नहीं है, जो मन में आता है वो कहना शुरू कर देता है।
तो आपने देखा था वो शिवलिंग की पूजा कैसे कर रहे थे?
और देख लीजिए, वहाँ बार बार वो पुजारी बता रहे हैं कि आप यहाँ पर जो जहाँ शिवलिंग है वहाँ पर अर्पण करिए। दूध भी ये दूसरी जगह डाल रहे हैं, जो दूसरी सामग्री दे रहे हैं वो भी दूसरी <laughs> जगह डाल रहे हैं। तो ये एक्सपोज भी हो रहे हैं, इनको पता ही नहीं है कि पूजा की कैसे जाती है, लेकिन चूँकि चुनाव का मौसम है इसलिए
वो पूजा भी उनके लिए एक इवेंट है एक्चुअली।
इवेंट ही है, क्योंकि चार चार पाँच पाँच कैमरे तो शूट कर रहे होते हैं। आपको पता ही होगा कि इन्होंने एक यूट्यूब चैनल भी खोला हुआ है। उस यूट्यूब चैनल के लिए ये डॉक्यूमेंट्री टाइप कुछ कुछ शूट करवाते रहते हैं। अचानक पता लगता है कि बजरंग पूनिया के किसी मित्र के अखाड़े में झज्जर में पहुँच जाते हैं। एक छारा जगह है, वो राठियों का गांव है, तो वहाँ पहुँच जाते हैं सुबह सुबह, वहाँ का शूट कराने लगते हैं। फिर पता लगता है कि शिमला जाते जाते सोनीपत के किसी गांव में पहुँच जाते हैं, वहाँ धान की रोपाई हो रही है, तो धान की रोपाई की जो है वीडियो शूट शुरू हो जाती है, जिसके बारे में प्रधानमंत्री भी एक बार मजाक में जिक्र कर रहे थे कि माइक लगा करके जो है धान की रोपाई कर रहे थे।
उनको ये भी नहीं पता था कि ये धान है कि गेहूँ है।
हाँ, उनको ये भी पता नहीं था। तो जगह जगह लालू जी के पास पहुंच जाते हैं और मटन जो है बनाना सीखना शुरू कर देते हैं, और वो भी सावन के महीने में। तो ये इतने ब्लंडर्स करते हैं जिनका कोई हिसाब किताब नहीं है। और इनके आसपास के सलाहकार क्या कर रहे हैं या किसी की अब ये मानते ही नहीं, सुनते ही नहीं। शुरू शुरू में तो जो सोनिया गांधी के कोटरी के कुछ दिग्गज नेता हुआ करते थे अलग अलग सेक्टर के ज्ञाता, उनकी ये मान लेते थे। फिर कुछ समय के लिए शायद अपनी मम्मी की भी मान लेते थे। कुछ समय ऐसा भी था जब अपनी बहन की भी सुन लेते थे, लेकिन इधर तो ये किसी की नहीं सुनते हैं।
सोनिया गांधी के पास तो बहुत ऐसे थे, वो द्विवेदी जी हुआ करते थे और अहमद पटेल, जनार्दन द्विवेदी, अहमद पटेल और भी बहुत सारे जो थे वो प्रणब मुखर्जी
जनार्दन द्विवेदी। शुरू में नटवर सिंह हुआ करते थे, गुलाम नबी आज़ाद भी थे।
तो ये सब ज़मीन से जुड़े हुए लोग थे तो इनको पता था कि भाई जनता जो है वो किस तरह से परंपराएँ क्या होती हैं, जनता क्या।
संजय जी, जो सात आठ पेज का एक लेटर लिखा था गुलाम नबी आज़ाद ने कांग्रेस छोड़ते हुए, उसमें बहुत डिटेल जानकारी दी गई थी कि किस तरीके से राहुल गांधी मनमानी पर उतर आए हैं और किस तरीके से जो एक नीति निर्धारण करने वाली इनकी सीट डब्ल्यू सी है, उसके भी जो प्रस्ताव हैं उनको भी किस तरीके से खूंटी पर टांग देते हैं। और आनंद शर्मा ने तो भरी मीटिंग में कह दिया था सी डब्ल्यू सी में, उन्होंने पूछा था कि राहुल गांधी जो रक्षा नीति पर, विदेश नीति पर, अर्थ नीति पर बयान देते हैं, ये किसकी सलाह पर देते हैं, किसके कहने पर देते हैं, इनको कितना ज्ञान है इन चीज़ों का, और ये क्यों कांग्रेस की भद पिटवा रहे हैं। आनंद शर्मा तभी से तो दुश्मन हो गए इनके, क्योंकि सी डब्ल्यू सी में बैठ करके उन्होंने सवाल खड़े कर दिए थे। तो बहन भाई इतने बड़े विशेषज्ञ हैं, एक बार जेटली साहब ने जो है वो लोकसभा में खड़े होकर के कह दिया था कि ये हर विषय के विशेषज्ञ हैं और इन्हें किसी बारे में कोई जानकारी नहीं है।
<laughs> वैसे बहन की भी स्थिति कोई बहुत अच्छी नहीं है।
बहन भाई में आजकल कुछ चल रहा है, क्योंकि जब से ये यात्रा टू नंबर की शुरू हुई है तब से बहन फलक से गायब है, कहीं दिखाई नहीं दी हैं, अभी तक तो नहीं आई है।
हम्म। हम्म।
कुछ लोगों का कहना है कि विदेश में है, लेकिन कुछ बयान भी नहीं आ रहे, दूसरे विषयों पर कुछ ट्वीट तो आए हैं, राहुल गांधी की यात्रा को लेकर के कोई ट्वीट नहीं आया है। तो कुछ तो चल रहा है दोनों भाई बहन।
जी, और जो बाकी जो इनके इंडी अलायंस के जो सहयोगी हैं, वो भी सबके सब जो हैं वो आनुवंशिक हैं, डायनेस्ट हैं, और कोई भी ऐसा व्यक्ति एक भी मुझे तो नहीं दिखता जो नीचे से ऊपर उठ के आया हो, चाहे वो स्टालिन हो और चाहे इनके उद्धव ठाकरे हों या आपके शरद पवार, ये कह सकते हैं शरद पवार तो खैर स्वयं के अपने बनाए हुए हैं, लेकिन अब वो हो गए पचासी नब्बे साल के, तो सुप्रिया सुले सुले ही उनके सब कुछ हैं। और बाकियों को भी और इनके ले लें तो चाहे लालू हों, चाहे अखिलेश हों, कोई भी हो, सारे के सारे एक ही प्रकार के लोग हैं और किसी का भी कोई देश के प्रति कोई लगाव नहीं है, समाज के प्रति कोई लगाव नहीं है। वो केवल और केवल जो है वो अपनी सत्ता को अक्षुण्ण रखने के चक्कर में सारा कार्य करते हैं और उसी प्रकार से नीतियाँ बनाते हैं। तो ऐसे लोगों के साथ में ये पूरा का पूरा विपक्ष जो है, आपको नहीं लगता कि सड़ांध मारने लगा है?
देखिए, इन लोगों पर देश की जनता का विश्वास भी इसीलिए नहीं बैठ रहा है। ममता बनर्जी वो वंशवादी, वो अपने भतीजे को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं। आपने बिल्कुल सही कहा, शरद पवार अपनी बेटी को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उद्धव ठाकरे वंशवाद की और विरासत की ही देन है, बाला साहब के बेटे हैं और वो अपने बेटे आदित्य ठाकरे को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। लालू यादव को चिंता बिहार की नहीं है, देश की चिंता नहीं है, उनको चिंता जो है वो तेजस्वी यादव की है कि वो किसी तरीके से चीफ मिनिस्टर बन जाते, जिसकी वजह से ये सब गठबंधन टूट गया। वो ललन सिंह जो उनसे पर्दे के पीछे से एक षड्यंत्र रच रहे थे कि जदयू के 11 एमएलए को तोड़ करके किसी तरह तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिला दे और खुद राज्यसभा में चले जाएं, वो भंडाफोड़ हो गया। तो नीतीश बाबू ने उनको ही उल्टा टांग दिया, अध्यक्ष पद से हटाया और उसके बाद जो है फिर उन्होंने वो फैसला कर लिया कि अब हम तो लालू यादव के साथ रहेंगे नहीं, ये तो विश्वासघाती आदमी है, हमारी ही पीठ में छुरा घोंपने की कोशिश कर रहे थे। और जो दुर्गति एक्चुअल में नीतीश की वहाँ हो गई थी ना, इनिशिएट किया था इन सारे चेहरों को जोड़ने का उन्होंने ही, वही गाते फिर रहे थे कि 2024 में नरेंद्र मोदी के विकल्प के तौर पर जो है हम एक गठबंधन खड़ा करेंगे, इंडिया अलायंस खड़ा करेंगे। लेकिन उन्हीं की धता बता दी गई। पटना में भी उनको संयोजक नहीं चुना गया, बेंगलुरु में भी नहीं चुना गया, बेंगलुरु में तो उनके खिलाफ पोस्टर बैनर लगा दिए गए, अनरिलायबल कह करके जो है। फिर मुंबई में यही हुआ, दिल्ली में यही हुआ, तो वो फ्रस्ट्रेटेड हो गए। और जिस तरीके से ललन सिंह ने लालू यादव से मिलकर के उनको एक तरीके से हटाने की कोशिश की, उससे तो उनका ये दृढ़ विश्वास हो गया कि कहीं इनको सम्मान नहीं मिलने वाला, यहाँ फिर भी जैसा भी है, जिन भी समझौतों के साथ ये मुख्यमंत्री तो कम से कम बने रहेंगे, वही हुआ। अलग अलग इनके सारे चेहरों को देखें तो इनमें से मोस्टली आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, वंशवादी हैं, ज़्यादातर पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। इनकी एक्चुअल में जो एक लीडरशिप की प्रामाणिकता और विश्वसनीयता होती है वो नहीं है, किसी की भी नहीं है।
एम के स्टालिन किस तरह की राजनीति कर रहे हैं, वो तो अन्नामलाई ने वहाँ जिस तरीके का एक वातावरण बना दिया है, उनमें तो इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा बैठ गई है। हालांकि जो सर्वे आ रहे हैं उसमें अभी भी यही बताया जा रहा है कि डीएमके को ही तीस से ज़्यादा सीटें मिल रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ रहा है, इसको वो खतरे के तौर पर देख रहे हैं। तो चाहे स्टालिन हो, चाहे अरविंद केजरीवाल हों, ममता बनर्जी हों, लालू हों, अखिलेश यादव हों, राहुल गांधी हों, ये सब के सब वंशवाद की देन है। अधिकांश इनमें से भ्रष्टाचार में घिरे हुए हैं, इनकी विश्वसनीयता शून्य है। यही वजह है कि अब जो फ्रस्ट्रेशन है और जिस तरह का वातावरण पूरे देश में दिखाई दे रहा है नरेंद्र मोदी के पक्ष में ही, उसके चलते अब इनमें भी टूट फूट शुरू हो चुकी है। नीतीश चले गए, अभी जयंत चौधरी जो है वो शायद बारह को या चौदह तारीख को जब अजीत सिंह का जन्मदिन होगा तो उस दिन प्रधानमंत्री की मौजूदगी में वो एनडीए के हो जाएंगे। इसी तरीके से अलग-अलग राज्यों में आप ये देखेंगे कि चुनाव की घोषणा होते होते तो बहुत कुछ इनका रायता बिखर चुका होगा।
आपने जयंत चौधरी का नाम लिया, तो जयंत चौधरी के इधर आने से इनको कितना बड़ा झटका लगा है? आज जो देख रहे थे हम जिस तरह से बौखला रही थी कांग्रेस, उससे तो लगता है कि बहुत बड़ा झटका लगा है।
देखिए, एक परसेप्शन ही अलग हो जाता है। जो एक परसेप्शन ये क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे, पटना में सोलह पार्टियां, बेंगलुरु जाते जाते छब्बीस, मुंबई जाते जाते अट्ठाईस के नाम आ गए। हालांकि उन अट्ठाईस में से आठ तो ऐसी थी जिनकी लोकसभा में शून्य सीटें थी। लालू जी सोनिया गांधी के बराबर में बैठे हुए थे। आरजेडी की 2019 में कितनी सीटें थी? जीरो।
जीरो।
<laughs> और वो प्रधानमंत्री तय कर रहे थे 2024 के लिए।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल की कितनी सीटें? एक, वो भी जलंधर में उपचुनाव जो कांग्रेस का एमपी जिसकी डेथ हो गई थी राहुल गांधी के साथ चलते हुए, एक सीट 2019 में जल ये संगरूर वाली आई थी जो खाली हो गई थी और भगवंत मान चीफ मिनिस्टर बन गए थे। ये सारे तो प्रधानमंत्री जी।
और वो उपचुनाव में हार गए थे।
उपचुनाव में वहाँ सिमरनजीत सिंह मान आ गया, वो कट्टर आता आतंकवादियों का समर्थक, बल्कि वो तो आतंकवादियों का ही हमेशा जो है पैरोकारी करते रहे हैं, देश विरोधी वक्तव्य जारी करते रहे। तो ये ऐसे ऐसे लोग हैं जिनकी एक्चुअल में कोई शय नहीं है, जिनका कोई जनाधार नहीं है। ये सब चले हुए फूके हुए कारतूस हैं, बुझे हुए बल्ब हैं। तो इसलिए जो है, और जितने भी सर्वे अभी आए हैं लेटेस्ट, चाहे ये India Today C four water C water का आया हो या टाइम्स नाउ का आया हो, जितने भी आए हैं सब दिखा रहे हैं कि ये अभी भी सारे मिल कर के 150 160 तक जाकर के जो है निपट जाएँगे। और अन्य जो है वो 35 से 40 सीटें और अकेले भारतीय जनता पार्टी जो है वो 300 क्रॉस कर रही है फिर से। और अगर एनडीए की बात करें तो वो 335, 340, 350 तक जाएगी। तो इसलिए जो वातावरण बन रहा है और जयंत चौधरी का आपने ज़िक्र किया जो एक फ्रस्ट्रेशन दिखाई दिया राज्यसभा में, जिस तरीके से जयराम रमेश ने रिएक्ट किया या जिस तरीके से मल्लिकार्जुन खड़गे को मिर्ची लग गई जब जयंत चौधरी ने बोलने की शुरुआत की, वो भी सभापति के कहने पर बोलने की शुरुआत की थी। तो इनको लग ये रहा है कि नरेंद्र मोदी जिस तरह के फैसले ले रहे हैं, जिस तरह के राजनीतिक फैसले ले रहे हैं और जो उनकी टाइमिंग है, वैसा कभी हम क्यों नहीं कर पाए, हम वैसा क्यों नहीं सोच पाए। आज ये आदमी जो है टाइम टू टाइम कुछ ऐसे फैसले लेते हैं जिनका एक इम्पैक्ट दिखाई देता है। ये बात ठीक है कि जयंत चौधरी के आने से भारतीय जनता पार्टी को कोई बहुत बड़ा गुणात्मक फायदा नहीं होने वाला है। भाई पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बस दो सीटें उनको दे देंगे, पर जो ये आंदोलनजीवी कभी-कभी मुसीबतें खड़ा करते थे और जो एक इकोसिस्टम है और जो सोशल मीडिया पर एक गैंग काम करता है, जो नरेंद्र मोदी के खिलाफ और उनकी सरकार के खिलाफ हमेशा ही लाठियां भांजता रहता है, उनको मौका मिल जाता है कुछ महीने के लिए, कुछ समय के लिए इस तरह की एक आबो हवा बनाने का, वो ख़त्म हो जाएगा।
उल्टे दो सीटें देनी पड़ेंगी।
क्योंकि जयंत चौधरी आएंगे तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इनको, यानी राकेश टिकैत वगैरह को, वो ट्रैक्टर ट्रॉली और वो किसान जो है वो ढूंढे नहीं मिलेंगे। उनके अपने रिश्तेदार, उनके कुछ करीबी, कुछ उनकी यूनियन के कुछ लोग वो हो जाएं तो हो जाएं सौ पचास, पर हजारों की संख्या में नहीं मिलेंगे, क्योंकि वो अब चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दिए जाने के बाद से संतुष्ट हैं। उनको अब कोई परेशानी इस सरकार से और इस प्रधानमंत्री से नहीं है। पर कोई बड़ा फायदा वोटों के आधार पर बीजेपी को मिलेगा ऐसा मैं मानता नहीं हूं, क्योंकि वैसे भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 2014 में भी और 2019 में भी अधिकांश सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती है। यही तो जाट बेल्ट मानी जाती है। उधर हरियाणा में अगर हम बात करें, हरियाणा में भी आप देख लीजिए, रोहतक जैसी सीट जो गढ़ मानी जाती है भूपेंद्र सिंह हुड्डा का, सोनीपत जैसी सीट जहाँ से खुद भूपेंद्र सिंह हुड्डा चुनाव लड़े और हारे बुरी तरीके से, तो वो सीटें भी जब भारतीय जनता पार्टी जीत रही है नरेंद्र मोदी के नाम पर, तो इनको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं थी। और संजय जी, एक तथ्य मैं और बताता हूँ, ये अकेले प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने तीन तीन गवर्नर जाट लगाए थे। सत्यपाल मलिक लगाए थे, जो गुजरात के इस समय राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत, वो जाट है। इसके अलावा धनखड़ पश्चिम बंगाल में तीन जाट राज्यपाल अभी तक तो मैंने सुना नहीं कि किसी सरकार ने एक साथ लगाए हों, और उनमें से एक को अब उपराष्ट्रपति भी बना दिया है। तो इतना सम्मान वो देकर के चल रहे हैं। इसके अलावा भी उनकी सरकार से पहले मुझे तो याद नहीं है कि किसी ने हर चौथे महीने हर किसान के खाते में दो हज़ार रुपया भेजा हो। ये भेज रहे हैं। यूरिया पर करीब करीब सत्तर पिछहत्तर प्रतिशत सब्सिडी अभी भी हो रही है। बहुत सारे फायदे दूसरे पहुंचाए गए हैं। तो ऐसा प्रधानमंत्री कहाँ मिलेगा भाई इनको? पर जयंत चौधरी के बोलने से, चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने से, और मुझे लगता है कि चौधरी चरण सिंह से ज़्यादा पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न देने से इनको ज़्यादा मिर्ची लगी हुई थी। वो वो तो जयंत चौधरी बहाना बन गए।
हम्म।
फ्रस्ट्रेशन है वहाँ का कि
जाए तो जाए, क्या था वो?
<laughs> हुआ सो हुआ।
जाए तो जाए तो। <laughs> इसका कोई सेंस भी नहीं बनता उस टाइम पे खड़े होकर जाए तो जाएगा क्या क्या मतलब है?
हाँ हाँ नहीं मतलब अगर आप जाना चाह रहे हैं तो आप जाइए, पर भाषण मत दीजिए। उनका कहने का ये आशा होगा, क्यों ना दें भाई। और अगर पीवी नरसिम्हा राव के बेटे भी अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते, राज्यसभा के सदस्य होते, उनको भी बोलने का मौका मिलता। जैसे कर्पूरी ठाकुर के बेटे हैं, उनको बोलने का मौका दिया गया। तो भाई इतना बड़ा सम्मान दिया जा रहा है, उसमें अगर सभापति किसी को अपनी बात कहने का अधिकार दे रहे हैं तो आपको क्यों मिर्चियां लग रही हैं? तो ये इनके फ्रस्ट्रेशन है। और कई बार तो मुझे लगता है कि इनको पॉलिटिक्स आती ही नहीं है। अरे भाई आप भी खड़े होकर के प्रशंसा करिए, तब आप लगेगा कि भाई हाँ आप इतने। सोनिया गांधी का बाइट देखा था आपने जब वो निकल रही थी पार्लियामेंट से और किसी रिपोर्टर ने पूछा कि पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न दिया गया है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? I know I know, ये कह करके निकल गई। मतलब एक सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए खड़े होकर के आप इसका वेलकम कर देती तो कांग्रेस को आंध्र प्रदेश में कम से कम दस वोटों का तो फायदा हो जाता। तो ये खुंदक जो आप पाले हुए हो, और पीवी नरसिम्हा राव को लेकर के तो आप जानते ही हैं इन्होंने क्या किया था। उनके पार्थिव देह को भी कांग्रेस मुख्यालय में घुसने नहीं दिया था, वहाँ रखने नहीं दिया था। अरे भाई वो कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे हैं, वो प्रधान
और दिल्ली और, और दिल्ली में फ्यूनरल नहीं होने दिया था,
दिल्ली में नहीं होने दिया कि वहाँ ले जाओ उन।
हैदराबाद ले जाओ।
हाँ, वो पाँच साल प्रधानमंत्री रहे हैं, उनके प्रधानमंत्री रहते हुए मनमोहन सिंह वित्त मंत्री रहे हैं, उन्होंने इनिशिएट किया, उन्होंने भारत को आर्थिक संकट से उबारा, उन्होंने आर्थिक उदारीकरण का दौर शुरू किया, ग्लोबलाइजेशन का दौर शुरू हो चुका था।
उन्होंने खालिस्तान को कंट्रोल किया, वो सारी समस्या जो थी उन्हीं के समय पर समाप्त हुई।
तो उन, उनका जो कंट्रीब्यूशन है उसको
और साथ में आपके कश्मीर की समस्या भी उन्होंने ही टैकल की।
बिल्कुल।
तो वाकई ये तो इन लोगों की बुद्धिहीनता है, इसमें तो और क्या कहा जाए। लेकिन अब जो स्थिति बन रही है उसको देखते हुए कम से कम जहाँ से मेजॉरिटी जो है वो मिलती है वो है उत्तर प्रदेश। वो आपने भी कहा कि 2014 हो या 2019 हो, जो उनकी मेजॉरिटी आई वो उत्तर प्रदेश की वजह से आई।
बिल्कुल।
और अटल जी 2004 में हारे तो उत्तर प्रदेश की वजह से हारे। तो उत्तर प्रदेश में <laughs> अगर उनकी सीटें केवल 12 न रह जाती तो उनकी ये स्थिति नहीं होती। वो फिर ज़्यादा सीटें लेके आते कांग्रेस से तो फिर से सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते थे। तो अब चलते चलते अब जरा उत्तर प्रदेश की बात थोड़ी विस्तार से कर लें कि उत्तर प्रदेश में अब क्या लगता है, योगी जी तो 80 में 80 की बात कर रहे हैं, क्या संभव है 80 में 80, जबकि अब जयंत भी आ गए हैं इधर पे, और जो डिफ़िकल्ट सीट्स हैं जैसे बहुत मुस्लिम बाहुल्य सीट है, मुरादाबाद है, रामपुर है, संभल है। वैसे मैं तो मानता हूँ बिजनौर इतनी मुश्किल नहीं होनी चाहिए, लेकिन चूँकि बीएसपी और एसपी का तालमेल था पिछली बार, इसलिए ये बिजनौर और ये नगीना वगीना ये सब हार गए थे। तो इस बार क्या मैनपुरी, आजमगढ़, मुरादाबाद, रामपुर, संभल, ये सारी सीटें जो है वो बीजेपी जीत सकती है? सहारनपुर, कैराना,
संजय जी अगर हाँ संजय जी अगर आजमगढ़ और रामपुर में भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है, जो जीती भी है, तो फिर असंभव कुछ भी नहीं है। चाहे कैराना हो, चाहे आपका संभल हो, चाहे अमरोहा हो, चाहे मुरादाबाद हो, ये असंभव कुछ भी नहीं है। बात ये होती है, और ये देखना होगा हम लोगों को कि जब टिकटों का बंटवारा करेंगी अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टियां, तो कैंडिडेट कौन खड़ा है और उसकी छवि क्या रही है। पार्टियों से ज़्यादा कई बार कैंडिडेट की अपनी छवि जो है वो काम कर जाती है। पर जिस तरह का वातावरण इस समय उत्तर प्रदेश में बन गया है, उसमें 80 की 80 सीट ना भी मिले भारतीय जनता पार्टी को, तो 80 में से 75 सीटें कहीं नहीं गई। चार पांच सीटों की मैं
टाइम्स नाउ के सर्वे में 77 सीटें दी हैं उन्होंने,
जी 75 सीटें कहीं गई नहीं हैं, उसमें और एक दो सीट अगर आ जाए तो किसी को आश्चर्य नहीं होगा। पर एक बात मैं और कहूँगा कि सोनिया गांधी इस बार रायबरेली नहीं लड़ेंगी,
और अगर लड़ेंगी तो हारेंगी।
हारेंगी बुरी तरीके से, ये उनको पता है।
और संभवतः प्रियंका वाड्रा की चर्चा ज़रूर चल रही है कि वो रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हैं, पर हारने के लिए वो भी नहीं लड़ना चाहेंगी। पहला ही लोकसभा चुनाव जी हारे, वो ये उनको कबूल नहीं होगा और इस खानदान को भी कबूल नहीं होगा। वो तभी किस्मत आजमाएंगी कहीं से भी जब उनको जीत की 100% गारंटी होगी। तो मुझे लगता है कि इस बार समाजवादी पार्टी के खाते में हो सकता है 2-3 सीटें चली जाएं, पर कांग्रेस इस बार शून्य हो जाएगी।
जी, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद ओंकार जी, और दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार,
बड़ी सारगर्भित और गूढ़ चर्चा रही। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
वंदे मातरम।